जदयू के आठवीं पास एमएलसी राधाचरण शाह एक वक्त आरा स्टेशन के बाहर जलेबी बेचते थे और जब पिछले दो दिनों से IT की रेड उनके घर पर पड़ रही है, तब 200 करोड़ रुपए का हेरफेर सामने आ चुका है। राधाचरण शाह आठवीं पास हैं और आरा स्टेशन के सामने आज से 20, 25, 30 साल पहले वो जलेबी बेचते थे, लेकिन आज भारत का कोई ऐसा बैंक नहीं है जहां उनका अकाउंट नहीं है और पैसे की तो अंबार है, अंबार ऐसी कि उनके अलावा उनके सहयोगियों के घर पर भी छापा मारना पड़ रहा है और IT के लमसम 80 अफसर सिर्फ राधाचरण शाह के संपत्ति को खोजने में लगे हुए हैं। आपने ये कहानी दो दिन पहले सुनी होगी जब आपको सुबह सुबह खबर मिली होगी कि जदयू के तरफ से एमएलसी राधाचरण शाह के ठिकानों पर IT की रेड पड़ी है और दो दिन लगातार जब रेड चल चुकी है तब 200 करोड़ रुपए का IT का चोरी का मामला सामने आ चुका है। कई करोड़ रुपए कैश बरामद हो चुके हैं और अगर कागज पत्तर और डायरी की बात की जाए तो आपके होश फाख्ता हो जाएंगे। एक जलेबी बेचने वाला आदमी 200 करोड़ रुपए का IT का हेरफेर कैसे कर सकता है और एक जलेबी बेचने वाला आदमी हर भारत के बैंक में अकाउंट कैसे खुलवा सकता है? भाई साहब, किस्मत हो तो राधाचरण शाह जी जैसी हो, वरना जी तो बहुत लोग रहे हैं। राधाचरण शाह वो आदमी जो पहली बार एमएलसी बनते हैं आरजेडी के समर्थन से और उसके बाद जब टूट होती है तो जदयू में शामिल होते हैं और उसके बाद 2022 में वो जदयू के समर्थन से दूसरी बार एमएलसी बनते हैं और कहा जा रहा है कि कई दिनों के रिसर्च के बाद IT की टीम इस नतीजे पर पहुंची थी कि राधाचरण शाह के ठिकानों पर कैसे भी धावा बोलना है और उनके गलत ट्रांजैक्शंस को पकड़ना है। जब पकड़ा गया तो अब लोग पागल हो रहे हैं। 200 करोड़ रुपए का सिर्फ इनकम टैक्स का चोरी और करोड़ों रुपए तो मिले बरामद हुए हैं। और इसके बाद अगर बात की जाए धंधे की तो बालू माफियाओं से कहा जा रहा है कि राधाचरण शाह जी का बहुत गहरा नाता है। लोग बात कहते हैं कि देखिए पैसा मैनेज करने के लिए पढ़ाई लिखाई बहुत जरूरी है, लेकिन हमने नेता माई नेता डॉट कॉम से चेक किया तो राधाचरण शाह जी ने अपने एफिडेविट में बताया है कि वो मात्र आठवीं पास हैं। मतलब ये कि आज के बाद आप ये मत सोचिएगा कि एक आठवीं पास आदमी हजार करोड़ रुपए कमा नहीं सकता है, क्योंकि राधाचरण शाह जी ने यह साबित कर दिया है कि हमारे पास दिमाग है, हमारे पास डिग्री नहीं है तो क्या हो गया। दो दिनों से लगातार IT की छापेमारी चल रही है और जब हम ये खबर बांच रहे हैं तो हो सकता है कि 80 अफसर फिर कोई कागजात ढूंढ रहे होंगे। राधाचरण शाह जी के घर से ऐसी डायरी मिली है जिस डायरी पर बिहार के बड़े-बड़े नेताओं का नाम है, बड़े रसूखदार लोगों का नाम है और उसमें ऐसा ट्रांजैक्शन डिटेल्स है जो हो सकता है कि बिहारियों को और भारत के लोगों को चौंका दे, लेकिन अब तक वो नाम सामने नहीं आए हैं और जैसे ही वो नाम सामने आ जाएंगे कहा जा रहा है कि भूचाल आ जाएगा।
राधाचरण शाह बालू माफियाओं के साठगांठ में रहते हैं, लेकिन इतना भर उनका धंधा नहीं है। उनका धंधा रिजॉर्ट में है, उनका धंधा होटल्स में है, उनका धंधा जमीन बिक्री का है, उनका धंधा बहुत कुछ है। लेकिन जब हमने पढ़ा कि आज से 25-30 साल पहले राधाचरण शाह आरा स्टेशन के बाहर जलेबी की दुकान लगाते थे, तब हमको लगा कि आखिर ये सब कैसे हो गया और इतनी अकूत संपत्ति का मालिकाना हक राधाचरण शाह जी को कैसे मिल गया। कहा जाता है कि राधाचरण शाह प्रभुनाथ सिंह के बहुत करीबी थे। कोई भी चुनाव होता था तो वहां पर प्रचार करने जरूर जाते थे और अपने समाज के लोगों के वोट का ट्रांसफर करवाते थे। लेकिन आज उसी राधाचरण शाह के घर पर पिछले 48 घंटों से लगातार आईटी की रेड हो रही है और रेड में एकदम चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। एक आदमी इतना अकूत संपत्ति कैसे कमा लिया और कमाने के बाद आईटी चुरा भी लिया, इसी पर रिसर्च चल रही है। और कहा जा रहा है कि अगर डायरी वाला भेद खुलेगा तब कई रसूखदारों का नाम आएगा, कई नेताओं का भी नाम आएगा। राधाचरण शाह जदयू के एमएलसी हैं। कहा जा रहा है कि उनके पास से कई ऐसे ट्रांजैक्शंस मिले हैं जो एकदम से धांधली हैं, धान मतलब गलत तरीके से किए गए हैं। उसके अलावा कई ऐसा कच्चा बिल मिला है जिसको देखकर आईटी के अफसर चौंक गए हैं और इनकम टैक्स की टैक्स की रेट अभी लगातार चल रही है। 200 करोड़ का फर्जी हेरफेर सामने आ चुका है, करोड़ों रुपए बरामद हो चुके हैं, कई सौ करोड़ के जमीन के कागजात मिले हैं और उसके बाद आईटी वाले लगातार अभी खोजबीन कर रहे हैं। नाम सामने आएगा तो हो सकता है कि और बवाल हो, तब तक हम इंतजार करते हैं। भाई कोई अपडेट आएगा तो आपको मितला करेंगे। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप जनता जंक्शन देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।